तो इस वीडियो के दो मेन टॉपिक्स रहेंगे। पहला तो ये है कि एग्ज़ाम पोस्टपोन होगा कि आप लोगों का नहीं एयरफोर्स का, और दूसरा ये रहेगा कि क्योंकि आप लोगों की एग्ज़ाम डेट और सिटी आ चुकी हैं तो आप लोगों का जितना भी टाइम बाकी है इन टाइम में क्या मेरी तरफ से आपको TIPS रहेंगे, क्या डूज और डोंट्स रहेंगे, जिन किन चीज़ों का ध्यान रखना है ताकि आपका स्कोर बूस्टअप रहे और ऐसा ना हो कि आपने जो पढ़ा है उतना भी आप परफॉर्म ना कर पाए अपने एग्जाम में। तो सबसे पहले टॉपिक पे आते हैं कि एग्ज़ाम पोस्टपोन होगा या फिर नहीं। तो सबसे पहले समझते हैं आप क्वेश्चन पूछ क्यों ना, बहुत सारे स्टूडेंट पूछते रहते हैं, बहुत ज़्यादा सारे स्टूडेंट की एग्जाम सर बता दीजिए पोस्टपोन होगा या फिर नहीं। तो आप ये बताइए कि आप किस हिसाब से मुझसे पूछ रहे हैं, क्या मैं कोई फाइनल अथॉरिटी हूँ? अगर चलो मेरे बोलने से क्या मैं कोई गारंटर हूँ आरबीआई की तरह कि हाँ मैंने गारंटी कर दिया एग्ज़ाम नहीं होगा फिर एग्ज़ाम होगा? और कौन है गारंटर आपका, कौन है गारंटर? एक्चुअली रियलिटी तो यह है कि एयरफोर्स वालों को खुद नहीं पता कि एग्ज़ाम पोस्टपोन होगा या फिर नहीं। उसका कारण ये है कि गवर्नमेंट से जैसे ऑर्डर्स मिलेंगे उस हिसाब से वो परफॉर्म करेंगे। तो ये क्वेश्चन एकदम पूछना बंद कीजिए कि एग्ज़ाम पोस्टपोन होगा या नहीं, क्योंकि इसका आंसर किसी को नहीं पता। अगर रियलिटी बताऊँ तो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट को भी नहीं पता, क्योंकि जितना वो कोविड केसेज सर्ज होते हैं, जितने बढ़ते हैं, उस हिसाब से वो डिपेंड करेगा कि एग्ज़ाम पोस्टपोन होगा या नहीं। तो इसी वही मैं आपसे बोल रहा हूँ कि ये किसी को नहीं पता, हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। और एक बात बताइए, अगर आपने पढ़ लिया और एग्ज़ाम हो गया तो कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, हो गया तो पढ़ पढ़ा भी है। एग्ज़ाम हो गया और सॉरी आपने पढ़ा और एग्ज़ाम नहीं हुआ तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आपकी पढ़ाई तो अभी भी आपके पास ही है ना, कहीं किसी ने चुराई तो नहीं। लेकिन अगर आपने नहीं पढ़ा और एग्ज़ाम हो गया तो फिर बहुत दिक्कत है। तो ये अब समझ ये हो गए सारे कॉन्सेप्ट, सारे जो दिमाग के जो पुर्जे पुर्जे हैं, जो क्वेश्चन है वो सब सॉल्व हो गए होंगे मेरे हिसाब से। अभी भी नहीं सॉल्व हुए हैं तो आपका कुछ नहीं हो सकता है। आप फिर और पूछिए कि एग्ज़ाम पोस्टपोन हो गए फिर नहीं, ठीक है। अब मैं उन बच्चों पे आता हूँ जो लास्ट डेज़ के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं अच्छे से, बिना ये सोचे कि एग्ज़ाम पोस्टपोन हो गए फिर नहीं, उनको ये मान के चल रहे हैं कि हाँ एग्ज़ाम होके ही रहेगा। तब उनके लिए मैं कुछ यहाँ पे TIPS दे देता हूँ और एडवाइस। तो अब यहाँ से मैं जितने भी आपको बातें बताने वाला हूँ बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो कृपया करके अगर आपके पास ईयरफोन है तो उसको लगा के ध्यान से सुनें। दो लकड़हारे थे, ठीक है, दोनों, ये हो सकता है कि आपने स्टोरी सुनी हो, लेकिन जिन लोगों ने नहीं सुनी है फिर फिर से रिवाइज इसको, क्योंकि यहाँ जो मैं इंपॉर्टेंट पॉइंट बताना चाहता हूँ अगर आप स्टोरी के थ्रू बताऊँगा तो वो आपको ज़्यादा समय तक लंबा इम्पैक्ट डालेगी आपकी। तो दो लकड़हारे थे, एक दोनों सेम टाइम लगाते थे, मतलब दोनों सेम टाइम में लकड़ी काटते थे। एक ए मान लो, एक बी मान लो। जो बी वाला था वो ए के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा लकड़ी काट लेता था उसी टाइम में, और एक ही कुल्हाड़ी थी, अकेले ही दोनों काम करते थे, सारी कंडीशन सेम है, पेड़ भी वही समझ लो उसी तरह का, और दोनों जो है सेम टाइम लेते थे। कभी कभी तो होता था कि बी कम ही टाइम लेता था ए से, लेकिन फिर भी उसकी जो लकड़ियाँ थी बहुत ज़्यादा थी, बहुत ज़्यादा लकड़ियाँ काटता था। तो फिर ए ने बी से एक दिन पूछा कि मतलब ऐसा क्या रीज़न है कि तुम इतनी ज़्यादा लकड़ियाँ काट देते हो मेरे कंपैरिजन में, जबकि दोनों हम लोग सेम अमाउंट ऑफ काम करते हैं, उतने ही घंटे तुम भी काम करते हो, और कभी तो मैं तुमसे बहुत ज़्यादा करता हूँ, लेकिन मैं उतना ही तुमसे ज़्यादा हार्ड वर्क करता हूँ, लेकिन फिर भी जो मेरी लकड़ियाँ होती हैं बहुत तुमसे कम होती हैं, तो ऐसा क्यों है? तो फिर बी ने ए ने ये पाया, या फिर बी ने ऐसा कहूँ कि बी ने ये बताया ए को कि वो सिर्फ पूरे समय लकड़ी ही नहीं काटता, वो उस पूरे समय सिर्फ लकड़ी नहीं काटता, वो उसमें से कुछ टाइम निकालता है, उसमें से वो जो अपनी कुल्हाड़ी है, जो उसकी एक्स है, उसको वो शार्पन करता है, समझ रहे हो, उसको वो पैना करता है ताकि कम ही वार में, कम ही मेहनत में वो ज़्यादा लंबा इम्पैक्ट डाल सके उस लकड़ी में, और ज़्यादा लकड़ियाँ उसकी इसी वजह से कट जाती हैं। तो इस स्टोरी से कुछ लोगों का जो सारांश जो मैं सीख देना चाहता हूँ, कुछ लोग तो समझ गए होंगे और कुछ लोग अभी भी हो सकता है ना समझ पाए हों। तो मैं और आपको बताता हूँ कि आप एग्ज़ाम में कैसा परफॉर्म करेंगे ये डिसाइड करता है कि आपने कितनी पढ़ाई की, ये डिसाइड नहीं करेगा कि आपने कितने घंटे पढ़ाई की, उस बेसिस पे आपको मार्क्स दिए जाएंगे। जो मशीन वहाँ पे आपके बबल्स चेक करेगी जो आपने भरे हैं, वो उसको नहीं पता कि आपने दिन में कितने घंटे पढ़ाई की है या फिर आपने कितनी रात जागी है, उसको सिर्फ सही बबल्स और रॉन्ग बबल्स से ही उसको मैटर है। या फिर अगर मैं सोसाइटी की बात करूँ, आपके घर वालों के, तो उनको भी उन कुछ नहीं उनसे फ़र्क पड़ता कि आपने कितनी देर पढ़ाई की। हो सकता है कुछ को पड़ता हो लेकिन बहुतों को नहीं पड़ता, वो सिर्फ रिज़ल्ट पे है। सबसे पहली बात तो मैं आपको बता दूं कि इससे आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ पड़ना चाहिए कि आपके रिज़ल्ट से बाकी लोग खुश होते हैं फिर नहीं। आपको गर्व होना चाहिए अपनी मेहनत पे कि मैं मेहनत मैंने मेहनत की, बस मुझे इस पर गर्व है, चाहे घर वाले खुश हों, सोसाइटी वाले खुश हों या फिर ना हों, बस मैंने तो अपनी मेहनत की ना, खुद खुद को रिस्पॉन्सिबल बनो और किसी को नहीं। सिंपल पहली बात तो यही है। और दूसरी बात जो मैंने लकड़हारे वाली स्टोरी सुनाई, ये यहाँ से, और ये जो मैंने आपको बताया बबल्स वाला, यहाँ से मैं बस आपको एक सीख देना चाहता हूँ, ये कि अपने बहुत सारे स्टूडेंट होते हैं जिनका पोटेंशियल एट्टी परसेंट का होता है, बहुत क्या ऑलमोस्ट नाइन्टी नाइन परसेंट, और उनका जो खेलते हैं यानी कि जो उनका रिजल्ट आता है वो अराउंड फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट, इससे ज़्यादा बढ़ ही नहीं पाता। तो अब ये जो गैप हुआ एट्टी से फिफ्टी, ये थर्टी परसेंट का एग्जाम्पल दे रहा हूँ आपको, तो ये पता है किस वजह से गैप हुआ? ये हुआ क्योंकि नर्वसनेस की वजह से, एंग्जाइटी की वजह से। बहुत ख़राब चीज़ें होती हैं और ये लास्ट टाइम में होती होती हैं। तो इसको ऐसा तो नहीं कि थर्टी परसेंट ऐसा कोई जादुई छड़ी थर्टी परसेंट वैनिश कर गया, लेकिन इसको कम करने के तरीके ज़रूर हैं। अब ये हो सकता है कि बता क्या रहे हैं, ये क्या बताना क्या चाह रहे हैं, कुछ समझ नहीं आ रहा। तो अगर आपको समझ नहीं आ रहा तो छोड़ दीजिए वीडियो को, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं क्योंकि एग्ज़ाम में परफॉर्म करना एट the end matter करता है। सिर्फ पढ़ते रहना पढ़ते रहना, वही मारते रहना कुल्हाड़ी को पेड़ पे, उसी से सिर्फ काम नहीं होना चाहिए। हमें थोड़ा सा टाइम निकाल के समझना होगा कि नर्वसनेस, एंग्जाइटी को कैसे कम करें, ताकि बहुत सारे स्टूडेंट होते हैं जो सिक्सटी परसेंट का पढ़ते हैं और एट्टी परसेंट वहाँ पे खेल जाते हैं, एट्टी परसेंट तक ले आते हैं, तो वो बहुत कुछ रेयरली होते हैं। तो उसके लिए आपको ये जो एंग्जाइटी है वो ख़त्म करनी पड़ेगी। अब वो ख़त्म कैसे होगी, उसके लिए आपको थोड़ा सा मेडिटेशन करना पड़ेगा। और इसी वजह से आप ही लोगों के लिए मैंने अब अभी मैं इस पर भी आता हूँ, इस पर भी आता हूँ कि आपको लास्ट डेज़ में करना क्या है, लेकिन ये बात इंपॉर्टेंट थी तो ये मैं चाहता था कि सबको पता चल जाए, इस वजह से मैंने इसको बात को पहले रखा। अब इस पर भी मैं आऊँगा कि इन लास्ट डेज़ में मॉक्स कैसे लगाने हैं, रिविजन करना कितना करना, वो सारी चीज़ें आपको बताऊँगा अभी।
तो इसी वजह से मैंने आप लोगों के लिए भगवत गीता भी पढ़ना चालू कर दिया, ताकि जो वहाँ से इंपॉर्टेंट लाइंस होती हैं वो मैं आपके साथ टेलीग्राम पे शेयर भी करता रहता हूँ। जैसे क्यों? क्योंकि कभी कभी होता है कि एक कोट एक कोट फिर एक लाइन आपका एकदम माइंडसेट चेंज कर देती है, आपका लाइफ 180 डिग्री घुमा देती है। जैसे कि मैं अभी एग्जाम्पल के तौर पर आपको दिखाता हूँ। ये भगवत गीता से ही एक लाइन ली गई जो मैंने आज आप लोगों के लिए निकाली अलग से, और ये ऐसी लाइन्स मैं आपको शेयर करता रहूँगा Telegram Channel पे, और ये लाइन ध्यान से पढ़िएगा। तुझे केवल कर्म करने का अधिकार है, उनके फल पर तेरा अधिकार बिल्कुल नहीं है। तेरा उद्देश्य कर्म का फल कभी ना हो और ना अकर्म यानी कर्मों का त्याग के प्रति तेरा अनुराग हो। ये कौन कह रहा है? कृष्ण जी कह रहे हैं अर्जुन से। तो पहली लाइन तो समझ गए होगे कि तुझे केवल कर्म करने का अधिकार है, उनके फल पर तेरा अधिकार बिल्कुल नहीं है। यानी कि बहुत सारी कंडीशंस होती हैं जो डिसाइड करती हैं कि आपको जो फल है, जो सक्सेस है वो मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा। आप अपना कर्म करो, उसका उद्देश्य मत रखो। तेरा उद्देश्य कर्म का फल नहीं हो, बल्कि अकर्म भी ना हो। ऐसा नहीं कि ठीक है हमें तो उससे कुछ लेना देना नहीं, जो होगा सो देखा जाएगा, तो चलो मौज करते हैं। वो मौज वालों के लिए ये वाली लाइन है आखिरी कि ना अकर्म यानी कर्मों का त्याग के प्रति तेरा अनुराग हो, यानी कि तू कर्म से भाग भी नहीं सकता और तुझे कर्म करना भी है बिना फल की चिंता के। ये मतलब एक बहुत बड़ी लाइन है, अगर आप इसको ध्यान से समझो, कुछ स्टूडेंट जो सुन रहे हैं उनके दिल तक ये लाइन पहुंची भी होगी और इससे कई सारे माइंड के जो उलझने होती हैं वो सुलझ जाती हैं। ऐसी एक और लाइन मैं आपको पढ़ाता हूँ, ये लाइन पढ़िए थर्टी एट नंबर। सुख और दुख को, लाभ और हानि को, जय और पराजय को समान समझ और युद्ध के लिए तैयार हो जा, तब तुझे पाप नहीं लगेगा। ये लास्ट टाइम के लिए जिस टाइम में आप हैं उसके लिए कितनी परफेक्ट लाइन है ये। देखिए, सुख और दुख को, लाभ और हानि को, जय और पराजय को समा, समान समझ और युद्ध के लिए तैयार हो जाए। यानी कि जय आएगी, यानी कि मैं विक्ट्री मुझे मिलेगी। एग्जाम्पल के तौर पे आपका एग्जाम्पल लेके कंसिडर करता हूँ इस लाइन को कि आपका एयरफोर्स में सिलेक्शन होगा नहीं होगा, आप अभी से डिसाइड कर लो कि मेरा रिएक्शन जो है वो सेम होगा, तो मुझे आपका आधा बर्डन तो ऐसे ही ख़त्म हो जाएगा। बहुत पता नहीं क्यों इतना लोग कॉम्प्लिकेट करते हैं चीज़ों को कि तुम्हारी माँ घर में बैठी तुम्हारे इंतज़ार में, तुम्हारा सिलेक्शन नहीं होगा तो तुम्हारे घर वाले, कुछ नहीं, तुम्हारी माँ तुम्हारे लिए काम कर रही है दिन भर, उसका काम खत्म हो गया, तुम भी पूरे दिन काम करो, अच्छे से मेहनत करो, तुम्हारा काम खत्म, योर जॉब इज़ डन. फिर जो होता है that is not in your hand, फिर वो जो भी मिलेगा वो कई सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करेगा। तो नर्वसनेस ये सोच के मत बढ़ाइए कोई माँ बैठी है और ये हो जाएगा वो हो जाएगा, आप अपना कर्म करो, सिंपल। अब इसी वजह से मैंने लाइन, अगर मैं खुद से अपने आप से बोलता तो आपको लगता है कि ओवर स्मार्ट बन रहे हैं, फिर कुछ ज़्यादा बोल रहे हैं, तो इसी वजह से मैंने भगवत गीता जानबूझ के मैंने आपको ये फ़ोटो खींच के लाया और आपको जानबूझ के दिखाया ताकि आपको बिलीव हो जाए कि भगवत गीता में भी ऐसा ही लिखा हुआ है, यानी कि आपको, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं, मुझे इससे क्या बेनिफिट मिल रहा है मैं आपको बता रहा हूँ। मैं, मैं चाहता हूँ कि आप लोग लाइफ का भी पर्सपेक्टिव थोड़ा समझें कि सिर्फ एग्ज़ाम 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 बहुत अच्छी बात है कि आप एग्ज़ाम अपीयर कर रहे हैं और कितनी अच्छी बात है कि आप उसके लिए लड़ रहे हैं, इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है? तो उसको अच्छी बात की तरह लें, नर्वसनेस की तरह, और लोड मत बनाएं उसको। सबसे पहली बात मैं आपको बता दूं अभी कि ये लाइफ का ना तो शुरू ना तो एंड, कुछ नहीं है। ये सिर्फ वही है कि जैसे कि क्रिकेट मैच होता है, बॉल्स आती रहेंगी आती रहेंगी और आपको बस अपना बेस्ट ट्राई देते रहना है। ऐसा नहीं कि वो जो, जो, जो अभी मैंने आपको प्रीवियस लाइन पढ़ाई थी कि कर्मों से आपको, कर्मों का त्याग के प्रति भी अनुराग नहीं होना चाहिए आपका कि हम कर्म नहीं करेंगे। कर्म पूरा करो, यूथ हो तो यूथ की जैसा एनर्जी दिखाओ, एकदम डबल काम करेंगे। यूथ है हम तो एकदम जम के काम करेंगे, फालतू की चीज़ नहीं करेंगे और फालतू का बर्डन भी नहीं लेंगे, क्योंकि बर्डन लेने से कुछ नहीं मिलने वाला, सिर्फ लॉस होगा। मैं फिर से बता दूं, बर्डन लेने से सिर्फ लॉस ही होगा आपका। वो जो एंग्जाइटी है ना, जो 80% पढ़े और परफॉर्म से 50% कर पाते हैं, वो जो डिफरेंस है वो सिर्फ इसी वजह से आता है। बहुत सारे स्टूडेंट आप पूछ लेना, सबके साथ होता है। मैं एग्जाम्पल भी दे सकता हूँ आपको कि एक वेस्ट बंगाल का स्टूडेंट था, बहुत ही अच्छा स्टूडेंट था, मेरा पर्सनली उससे इंटरेक्शन होता था, उसने कहीं से मेरा नंबर निकाल लिया था क्योंकि मैंने पहले कभी नंबर शेयर नहीं किया था, तो उसने नंबर निकाल के उसे उसका कॉल आता था। वो बहुत ही ब्राइट स्टूडेंट था, लेकिन एग्जाम डेमो परफॉर्म नहीं कर पाता था। फिर मैंने उसको बोला कि तुम मेडिटेशन करो आगे के लिए, जो भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर अभी करने वाला है, तो मेडिटेशन बहुत हेल्प करता है। तो मेडिटेशन को लाएँ, थोड़ा योग को लाएँ, जब भी आप 5-10 मिनट बैठ के लंबी गहरी सांस लें, सांसों पर ध्यान टिकाएं, क्योंकि एक दिन में ऐसा कुछ नहीं, कोई बटन नहीं होता आपके शरीर में कि दबा दिया और एंग्जाइटी खत्म हो गई। वो धीरे धीरे थोड़ा सा कम जरूर किया जा सकता है, और जितना कम करेंगे उतना ही मार्क्स बढ़ेगा, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, जितना ये एंग्जाइटी कम उतना मार्क्स ज़्यादा, ठीक है। अब मैं इस पर ज़्यादा कोई डीप में वो नहीं करूँगा, मैं ऐसी जो इंपॉर्टेंट लाइन है, इंपॉर्टेंट जो लास्ट टाइम में जो वर्ड्स ऑफ विजडम है, एक तरह से अगर मैं बोलूँ, जो ज्ञान की बातें, वो मैं टेलीग्राम पे शेयर करूँगा। ये तो मैंने सिर्फ आपको एक तरह से डेमो दिया है, ठीक है। जो इंटरेस्टेड हो टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं। सिर्फ टेलीग्राम इस वजह से नहीं है कि सिर्फ यही सब बातें होंगी, मतलब वहाँ पे तो मेनली क्वेश्चंस ही आते हैं। लास्ट टाइम ये बहुत ज़रूरी है कि आप जो वही है कि आपकी जो कुल्हाड़ी है वो पेनी भी होनी चाहिए। आप मेहनत कितना करते हैं, सिर्फ मेहनत करने से ही सब कुछ नहीं होता, मेहनत तो बिल्कुल करना ही करना है, लेकिन सोचिए अगर आपकी कुल्हाड़ी भी तेज़ हुई तो उसी मेहनत में आपको कितना मिल जाएगा। तो बहुत हो गई ज्ञान की बातें, अब आते हैं कि इस लास्ट टाइम में आपको करना क्या है। देखिए, इस लास्ट टाइम में जितना भी आपका टाइम है तो उसमें रिवीजन पे आपका ज़्यादा फोकस होना चाहिए। मैं कई बार आपको बता चुका हूँ, क्योंकि और ये रिवीजन सबसे बोरिंग पार्ट होता है। बोरिंग पार्ट इस वजह से होता है क्योंकि आप मान लो 50 चीज़ें बैठो तो आपको उसमें से 45 पता होंगे, तो आपको लगेगा क्या यार मुझे तो पता ही है, मैं क्यों उनको पढ़ा रहा हूँ, पागल हूँ क्या? नहीं पागल नहीं, हम बहुत स्मार्ट हैं। आपको उसमें से 5 चीज़ें नहीं आती, सोचिए 5 चीज़ें आपको पता लग गई, ठीक है। तो आपको करना क्या, रिवीजन थोड़ा सा मैं बता दूँ करना कैसे। एक अलग से कॉपी पेन रखिए और उसमें जो भी आप, जैसे आपने 50 चीज़ें पढ़ी, ठीक है, उसमें से आपको 45 मान लीजिए 40 आती हैं, उसमें से 5 आप, और देखिए अब रिवीजन करने की बहुत अच्छी टेक्निक है। घर में कोई छोटा भाई बहन हो या फिर बड़ा बड़ा भाई बहन भी, उससे बोलो पूछने के लिए। जैसे जीके तो आप बोल ही सकते हो, चलो मैथ्स में तो मान मान सकते हैं कि नहीं हो सकता, लेकिन जीके में आप काम कर सकते हो कि उससे बोल सकते हो कि मुझसे पूछो। जैसे करंट अफेयर्स के महा पी दी तो हाँ उससे उससे बोल दो कि हाँ मुझसे पूछो ये, तो उससे होगा क्या कि आपको नहीं आएगा तो आप उसको तुरंत रिकॉल कर लेंगे कि हाँ ये मुझे नहीं आता। फिर आप उसको अलग से कहीं पे कॉपी पे नोट कीजिए, जो भी आपको लगता है कि हाँ आपने अभी अभी तो याद है क्योंकि आपने थोड़ी देर पहले पढ़ा था, तो लेकिन मैं भूल जाऊंगा कि, तो उसको लिख लो, जो बिल्कुल नहीं आता उसको लिख लो। उससे होगा क्या कि फिर वो अगली बार से आपको पचास चीज़ें नहीं पढ़नी पड़ेगी, फिर आप उसको हटा दो। जैसे कि Maha PDF का मैं एग्जाम्पल चलो दे देता हूँ कि पूरे क्वेश्चंस हैं, आपने दो तीन बार पढ़ा अच्छे से, तीन चार बार पढ़ा और फिर किसी से बोला कि हाँ पूछ लो, फिर उसमें से आपको मान लो कि एग्जाम्पल के तौर पर पचास चीज़ें नहीं आई तो पचास लिख लो, फिर अगली बार आपको सिर्फ पचास ही पढ़ना है, वो नहीं पढ़ना है। ये होता है रिविजन। और दूसरी चीज़ ये है कि इस टाइम में आपको मॉक्स लगाने अच्छे से, सिर्फ लगाने नहीं, रिवीजन भी मॉक्स तो करने, जो आपने पिछले मॉक्स लगा रखे हैं उनको रिवाइज भी करते रहिए। तभी मैंने तीन दिन का गैप दिया था पीटीएस में, जो Test Series में आप लोग के लिए चला रखी है, तो उसमें मैंने गैप दिया था। और हाँ, पीटीएस के रिगार्डिंग बहुत सारे स्टूडेंट बोलते पूछते रहते हैं कि सर अभी आपका Test Series ले लें, सही टाइम है फिर नहीं। तो मैं आपको यही बोलूँगा कि अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तकरीबन आज डेट है अराउंड आप मान लो आठ, तो आप ये मान लो कि दस तक, मैं आपको दस से बाद एडवाइस नहीं करूँगा। अगर आपको लेना है तो अभी आप ले सकते हो, क्योंकि फिर उतना टाइम नहीं रहता, क्योंकि आपको रिवाइज़ भी करना है। जिस चीज़ को आप रिवाइज़ नहीं कर सकते हैं इस लास्ट टाइम में, उसको बिल्कुल हाथ मत लगाइएगा, जिस चीज़ को आप रिवाइज़ भी बिल्कुल नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आप चीज़ आपको फॉलो करनी है। और मॉक्स का मैं लिंक डिस्क्रिप्शन डाल दूँगा, तो वहाँ से आप ले सकते हो। और ये मत सोचना कि मैं आप लोग के लिए ला रहा हूँ तो इस वजह से मैं उसका प्रमोशन कर रहा हूँ, बिल्कुल नहीं। आप फ्री वाले जितने पढ़े लगाइए, जो आप अगर आपने पहले अटैम्प्ट दिया है एयरफोर्स का तो आपको खुद ही पता चल जाएगा कितने रेलेवेंट है। मैं इतना तो गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि जितने भी वहाँ पे क्वेश्चंस आपको मिलेंगे मॉक्स में, वो एकदम एग्जाम ओरिएंटेड होंगे। बाकी Test Series मैंने ऑब्जर्व किया है, अभी मैं कोई बुराई नहीं कर रहा हूँ, रियलिटी है, आप भी देख लेना इस चीज़ को। थर्टी टू फोर्टी परसेंट question कभी आते ही नहीं उस तरह के एयरफोर्स में, वैसे क्वेश्चंस हैं। तो लास्ट टाइम आपने लगा लिए, ठीक है, कोई बात नहीं, लेकिन लास्ट टाइम आप वही मॉक्स लगा के जाएँ जिससे जो एकदम एग्जाम रिलेवेंट हुई, मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। और वो जो फिफ्टीन डेज स्ट्रैटेजी वाला वीडियो भी मैंने कुछ दिन पहले लाया था, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन और मैं डलवा दूँगा, तो उसको एक, आप एक बार ज़रूर देख लेना। उसमें मैंने एकदम पूरा फोकस इसी पे किया कि वो मॉक्स लगाने कैसे हैं अच्छे से, वो मैंने उस पर अच्छे से बताया, तो उसको आप देख लेना अगर आपने नहीं देखा है तो। और कोई भी आप वीडियो देखते हैं इस लास्ट टाइम में ऑनलाइन अगर आप स्टडी करते हैं और वीडियो देखते हैं तो प्लीज़ उसको 1.5 या फिर 2x speed में चला के देखें। और अगर कोई टाइम वेस्ट करता है, मैंने पता नहीं अभी भी मैंने कई सारे देखा ऑनलाइन, अब मैं नाम तो नहीं लूँगा, लेकिन शायरी शायरियाँ चल रही हैं बीच में। ये शायरी का टाइम नहीं है। शुरू में मान सकता हूँ कि हाँ चलो ठीक है शायरी मार दिया बीच में, लेकिन ये शायरी का टाइम बिल्कुल नहीं है। इस टाइम कुछ बोलते हैं कि ये लिख दो कमेंट में, माँ लिख दो कमेंट में, अरे क्यों क्यों लिख दूँ कमेंट में? अब ये टाइम होता है कि क्वेश्चन पूछे आप बच्चों से कमेंट में। इसी से मैं आपसे ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पूछता हूँ कि बताओ अच्छा one who is present everywhere, इसका, इसका बताओ क्या हुआ, कमेंट बताओ, ताकि ये टाइम बताने का मेरा टाइम ऑलमोस्ट ख़त्म हो गया, ये आपका टाइम है परफॉर्म करने का। मैं बता, बताता रहूँगा, पढ़ता रहूँगा, मेरे पढ़ने से कुछ नहीं हो जाएगा। मेरे पढ़ने से अगर आपका दिमाग में चीज़ें चली जाती हैं, स्टोर हो जाती हैं परमानेंटली, तो मैं तो बहुत ज़्यादा पढ़ा दिया होता आपको, लेकिन आपको भी बैठ के रिकॉल करना चीज़ों को कि आपने कितना पढ़ा है, ये सारी चीज़ें भी बहुत मैटर करती हैं। तो इस वजह से अगर कोई आपका टाइम वेस्ट कर रहा है, कोई भी टीचर हो, अगर मैं भी कर रहा हूँ तो बिल्कुल मत देखो वीडियो को। अगर ऐसा लगता है कि ये टाइम वेस्ट कर रहा है, मेरा मेरा कुछ इससे वैल्यू एडिशन हो ही नहीं रहा, तो मत देखो वीडियो, किसी का मत देखो, मेरा भी मत देखो, उसमें कोई इतना बुराई नहीं है। अगर आपको लग रहा है कि ये कोई वैल्यू एडिशन मेरी उसमें प्रिपरेशन में नहीं कर रहा है तो, क्योंकि इस टाइम में होना चाहिए कि कितना कम टाइम में, तभी मेरा फोकस रहता है कि एकदम मैं वीडियो को शुरू होते ही मैं आपको जो भी टॉपिक होता है वीडियो को तुरंत उस पर कैच कर लेता हूँ। मैं नहीं चाहता हूँ कि इधर उधर की बातें हों, ठीक है। तो इसी वजह से मैं ज़्यादा आपका टाइम नहीं लूँगा और कोशिश करना है कि बाकी जगह भी आप टाइम बहुत ही माइंडफुली इन्वेस्ट करें कि आप जो देख रहे हैं जिसका वीडियो वो ऐसा तो नहीं बहुत ज़्यादा टाइम ले रहा है, और लाइव से बचें, लाइव वीडियो से बचें, क्योंकि इसमें आप फास्ट फॉरवर्ड नहीं कर सकते वीडियो के, यानी कि जैसे आप मान लो आपको पाँच सेकंड आगे करना है वीडियो को, दस सेकंड आगे करना, वो नहीं कर सकोगे ना तो वीडियो की स्पीड बढ़ा सकते हो। तो इसी वजह से कोशिश करो कि अगर आपको किसी के देखना भी और अगर बहुत ज़्यादा वो टाइम खा रहा है बीच में, शायरी वाला चल रही है, माँ लिख दो कमेंट में, ट्रस्ट लिख दो कमेंट में, अरे क्यों? तो ये सब फालतू की चीज़ें मत करिए। आप ज़्यादा से ज़्यादा आप खुद से सेल्फ स्टडी पे फोकस कीजिए, क्वेश्चंस लगाइए ज़्यादा से ज़्यादा, और कैसे आप वैल्यूएशन कर सकते हैं। Telegram Channel पे जुड़ जाना, वहाँ पे आपको क्वेश्चंस मिलते रहते हैं, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, और टेस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, महा पीडीएफ का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, सारी चीज़ें मिल जाएंगी। और बस यही बताना था। उम्मीद करता हूँ कि कुछ आ, नया सीखा होगा आपने। क्या सीखा है ये ज़रूर कमेंट बताइएगा, क्योंकि क्योंकि लिखने से जो मैंने अभी बताया हो सकता है कि वो आपके दिमाग में इम्पैक्ट करें। बाकी नहीं लिखना है तो कोई ज़रूर ऐसा मैंडेटरी नहीं है, और जाके पढ़िए। धन्यवाद।